Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं गाजर मटर आलू की सब्जी। जी हाँ, सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं और ये काफ़ी ताज़ी ताज़ी सब्जियाँ मार्केट में आई हुई हैं और बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो ये देख ही रहे हैं आप, लाल लाल गाजर थी जिसे मैंने अच्छी तरह से धो कर साफ़ करके छील कर कट कर लिया है बड़े बड़े टुकड़ों में। साथ में आलू भी बिल्कुल ताज़े लिए हैं मैंने, आजकल नया आलू आया हुआ है वही मैंने इस्तेमाल किया है। और साथ में मटर और लहसुन, अदरक और हरी मिर्च मैंने कट करके रख ली है। दो साबुत हरी मिर्च भी रख ली हैं, डालेंगे इसमें। और ये दो प्याज हैं मीडियम साइज़ के कट कर लिए हैं और दो ही टमाटर। तो आज हम बनाने वाले हैं आलू मटर गाजर की सब्जी। तो चलिए फिर देर ना करते हुए फ्लेम करते हैं ऑन गैस की और रख देते हैं इसके ऊपर पैन। तो ये देखिए पैन मैंने रख दिया है, तीन बड़े चम्मच मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है। अब हम इसमें डालते हैं हींग, साथ में ही डाल देते हैं आधा चम्मच साबुत जीरा। अब इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से तड़कने देते हैं ऑयल में, ताकि इसका फ्लेवर ऑयल में अच्छी तरह से आ जाए। तो ये देखिए भून चुके हैं, अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। और अब हम डालेंगे इसमें कटी हुई हरी मिर्च। दो हरी मिर्च ली है मैंने, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये है लहसुन यानी कि गार्लिक, और ये है अदरक यानी कि जिंजर। तो एक एक बड़ा बड़ा चम्मच मैंने दोनों का इस्तेमाल किया है, लहसुन का भी और अदरक का भी। थोड़ा सा भून लेते हैं इसे ऑयल में, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है अगर आप इसे पहले भूनेंगे तो, क्योंकि ये गर्म तासीर के होते हैं लहसुन अदरक, और सर्दियों में इसका फ्लेवर अगर सब्जी में आ जाए ना खाने में तो बहुत ही ज़बरदस्त बन जाती है सब्जी। अब डाल देते हैं इसमें प्याज। तो दो प्याज मैंने मीडियम साइज़ के लिए थे, अब इन्हें अच्छी तरह से भून लेते हैं। तो अच्छी तरह से मिक्स करेंगे पहले और इसे भूनते हैं कम से कम दो मिनट। तो ये देखिए हल्का सा कलर इसका चेंज हो गया है। तो फ्रेंड्स प्याज हमारे भुन चुके हैं, काफ़ी भुन चुके हैं, तो इससे ज़्यादा हमें उसे और भुनने की ज़रूरत नहीं है। अब डाल देते हैं इसमें कटे हुए टमाटर। लहसुन अदरक का पहले तड़का लगा होगा, साथ में हरी मिर्च। हरी मिर्च का फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आता है सब्जी में, आप इस तरह से एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो टमाटर को भी अच्छी तरह से भूनते हैं और साथ में ही इसके ऐड कर देते हैं कुछ मसाले, बेसिक मसाले हैं। तो देख लेते हैं कौन-कौन से मसाले हैं।
तो ये देखिए मैंने लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक चम्मच लिया है धनिया पाउडर, आधा चम्मच लिया है मैंने गरम मसाला, आधा चम्मच ही लिया है हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लिया है मैंने लाल मिर्च का पाउडर। क्योंकि मैंने हरी मिर्च भी इसमें दो डाली है, इसलिए आधा चम्मच मैं इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। मिक्स कर लेते हैं इसे अच्छी तरह से और कम से कम दो से तीन मिनट अच्छी तरह से इस मसाले को पकने देते हैं। तो ये देखिए दो तीन मिनट हो चुके हैं, मसाला हमारा अच्छी तरह से पक रहा है। तो साथ में ही डाल देते हैं इसके हम कटी हुई लाल लाल गाजर, ताकि गाजर हमारी थोड़ी कुक हो जाए, क्योंकि इसमें थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है पकने में। तो ऐड कर देते हैं मसाले में गाजर। तो लीजिए गाजर मैंने सारी डाल दी है इसमें। मिक्स करेंगे मसाले में गाजर को, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सभी फ्लेवर गाजर में अच्छी तरह से आ जाएं। तो लीजिए गाजर में मसाला अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे तीन से चार मिनट कवर करके लो फ्लेम पर पकने देते हैं। वेट करते हैं तीन से चार मिनट का। तो लीजिए फ्रेंड्स, तीन से चार मिनट पूरे हो चुके हैं और काफ़ी हद तक हमारी गाजर पक चुकी है। तो अब हम देर ना करते हुए इसमें ऐड करते हैं बाकी की दोनों सब्जियां, यानी कि आलू और मटर डाल देते हैं इसमें। ये लीजिए, तो मिक्स कर देते हैं इसे अच्छी तरह से ताकि इनमें भी मसालों का फ्लेवर अच्छी तरह से चला जाए। बहुत ही टेस्टी ये हमारी गाजर आलू मटर की सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। सर्दियों में तो मज़ा ही आ जाता है इसे खाने में। आप इसे परांठे के साथ खाएं या पूरी के साथ खाएं तो ज़बरदस्त आता है इसका फ्लेवर, बहुत ही टेस्टी लगती है ये। तो अब हम इसे फिर कवर कर देते हैं और पकाते हैं इसको सात से आठ मिनट। तो हरी मिर्च मैंने इसमें ऐड कर दी है। कवर करके इसे लो फ्लेम पर सात से आठ मिनट पकाएंगे। बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। तो ये देखिए बीच बीच में इसे मैंने चला भी दिया था बहुत ही अच्छी तरह से। और ये देखिए हमारी सब्जी बिल्कुल पक चुकी है। आलू मटर गाजर सब अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डाल देते हैं कसूरी मेथी और ढेर सारा धनिया। धनिया डालना इसमें बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी का फ्लेवर आलू गो आलू मटर की जो सब्जी हम बना रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त आता है। तो ये देखिए मैंने इसे कवर करके रख दिया था। अब मिक्स करते हैं इसे अच्छी तरह से और गैस की फ्लेम मैंने कर दिया ऑफ। तो लीजिए सब्जी तैयार, आलू गाजर मटर। बोलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, मटर आलू गाजर गाजर, मटर, आलू, कुछ भी बोल सकते हैं, जो भी आपका दिल करता है बोलिए। और देखिए इसे किस तरह से कितनी बार हम बोल सकते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि इसे कितनी बार बोल सकते हैं बदल बदल के। तो मजाक कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।